Welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले अमेरिकन basketball लीग का जो मैच खेला जाने वाला है Los Angeles Blue versus New Orleans के बीच में। दोनों टीम में कंपैरिजन करें तो दोनों टीम ने अभी तक फिलहाल पाँच मैचेस खेले, जहाँ पर तीन विन किए न्यू ऑरलियंस ने और यहाँ पर दो ही विन कर पाए लॉस एंजल ब्लू, जहाँ पर रिसेंटली कुछ यहाँ पर मैच इन्होंने बैक टू बैक लॉस किए। तो उसका बहुत बड़ा रीज़न था कि इनके कुछ स्टार प्लेयर है जो कि इंजरी के चलते यहाँ पर खेल नहीं रहे थे। फिलहाल दोनों टीम की तरफ से भी कुछ स्पेशल यहाँ पर इंजरी अपडेट्स है, खास कर न्यू ऑरलियंस की तरफ से। इनकी तरफ से कुछ इंजरी अपडेट्स है जिसके बारे में हम वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन थोड़ी सी आज के मैच के लिए फेवरेबल टीम रहेंगी, वो रहेंगे यहाँ पर लॉस एंजल ब्लू। मे भी मुझे लगता है आज का मैच यहाँ पर ब्लू हेवीली यहाँ पर विन कर सकती है, क्योंकि इस टीम की तरफ से ऑलमोस्ट यहाँ पर इनके जो सभी स्टार प्लेयर है वो आज के मैच के लिए अवेलेबल है। न्यू ऑरलियंस की तरफ से फिर से यहाँ पर इंजरी अपडेट्स है जिसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर देना, फाइनल टीम और फाइनल अपडेट के लिए Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, जिसकी लिंक आपको मिल जाएंगी कमेंट बॉक्स में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। दोनों लिंक अगर वर्क नहीं करते तो Telegram पर सर्च करना at the rate R V fantasy seven, सारे अपडेट्स आपको मिल जाएंगे यहाँ से। बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से प्रोबेबल स्टार्टर। सबसे पहले जो न्यू ऑरलियंस की तरफ से इंजरी अपडेट्स निकल कर आ रही, जेरी विलियमसन इनके ऊपर गेम टाइम डिसीजन है और गेम टाइम डिसीजन है हर्बर्ट जॉन्स। ये दोनों प्लेयर जो थे यहाँ पर एज ए स्टार्टर खेला करते और विलियमसन तो इस टीम के यहाँ पर स्टार प्लेयर है। फिलहाल यहाँ पर क्लियर इंजरी अपडेट्स नहीं, हिप इंजरी की वजह से यहाँ पर खेले नहीं थे और उसी के साथ साथ एंकल इंजरी की वजह से हर्बर्ट जॉन्स यहाँ पर रिसेंटली मैचेस खेले नहीं है। दोनों के ऊपर गेम टाइम डिसीजन है, प्रैक्टिस सेशन में पता चल जाएगा कितने कंफर्टेबल है। अगर वहाँ पर वो ठीक ठाक यहाँ पर फील कर लेते तो फिर यहाँ पर ये एज यहाँ पर स्टार्टर खेलते हुए देखेंगे दोनों भी। अगर वहाँ पर ये कंफर्टेबल फील नहीं करते तो फिर से यहाँ पर आज के मैचेस के लिए भी यहाँ पर आउट रहने वाले। तो मैच स्टार्ट होने से कुछ मिनट पहले यहाँ पर आपको पता चल जाएगा। अगर दोनों आउट रहेंगे तो सेम स्टार्टिंग lineup आपको देखने को मिलेंगी। अल्वाडो स्टार्ट करेंगे पॉइंट गार्ड पोजीशन से, शूटिंग गार्ड पोजीशन से आपको स्टार्ट करते हुए देखेंगे सीजे मैकलम, उसी के साथ साथ मुर्फी स्टार्ट करेंगे small forward, power forward position से मार्शल ने लास्ट मैचेस में स्टार्ट किया था। अगर विलियमसन आज के मैचेस के लिए अवेलेबल होते तो मार्शल की जगह पर स्टार्ट करेंगे, अगर जॉन्स आज के मैचेस में अवेलेबल होते तो ये आपको मुर्फी की जगह पर स्टार्ट करते हुए देखने को मिलेंगे। वैलेंसियस का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा अगर यहाँ पर विलियमसन आज के मैचेस में भी नहीं खेलते, क्योंकि वैलेंसियस आपको एक अच्छा खासा टाइम खेलते हुए देखेंगे। विलियमसन के आउट होने की वजह से इनका जो रोल रहता है वो फ्रंट कोर्ट से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। अगर इस टीम की तरफ से बात करेंगे तो सेम lineup के साथ काफ़ी अच्छे मैचेस यहाँ पर इस टीम ने खेले। फिर भी यहाँ पर इनके काफ़ी ज़्यादा जो बड़े प्लेयर है वो यहाँ पर इंग्राम हो या फिर विलियमसन हो, रिसेंटली कुछ मैचेस खेले नहीं, स्टिल उनके अलावा यहाँ पर इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। वैलेंसियास और उसी के साथ साथ यहाँ पर सीजे मैकलम दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। अभी रिसेंटली जो मैचेस वहाँ पर हुए थे वहाँ पर मुर्की की तरफ से अच्छा खासा परफॉर्मेंस आया था। लास्ट मैचेस में इन्होंने फाउल काफ़ी ज़्यादा स्टार्टिंग में कर दिए थे, उसके चलते यहाँ पर स्टार्ट अच्छा नहीं कर पाए थे। अल्वारो भी एक ठीक ठाक पॉइंट देकर चले जा रहे हैं, इनग्राम की जगह पर खेल रहे थे, थोड़ा सा बॉल हैंडलिंग का काम भी संभाल लेते, तो असिस्ट दो तीन असिस्ट यहाँ पर दे रहे और सात आठ पॉइंट के चलते एक ठीक ठाक पॉइंट इनकी तरफ से आ रहा है। मार्शल की तरफ से लास्ट मैच काफ़ी अच्छा रहा था और रेगुलरली अपनी टीम की तरफ से एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आ रहा है। जो लास्ट मैचेस का परफॉर्मेंस है मार्शल के अलावा यहाँ पर जो परफॉर्मेंस आया था वो आया था मुर्फी की तरफ से और अल्वारो ज़्यादा टाइम खेले नहीं थे, लेकिन जितना भी टाइम खेले थे काफ़ी ज़्यादा अच्छा पॉइंट इनकी तरफ से आया था। वैलेंसिया और उसी के साथ साथ सीजे मैकलम दोनों को रोल फिर से यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर आज के मैचेस में यहाँ पर विलियमसन आउट हुए तो दोनों प्लेयर मस्ट हैव पिक रहेंगे और उसके अलावा आपके पास एक तीन क्रेडिट सेवर है जो कि यहाँ पर स्टार्टिंग lineup में रहेंगे। तीनों की तरफ से एन एन एवरेज ठीक ठाक परफॉर्मेंस आ रहा है, लेकिन यहाँ पर मुर्फी आपको ऑफेंस में ज़्यादा एक्टिव देखने को मिलेंगे। लास्ट मैचेस में ये बात अलग है कि यहाँ पर इन्होंने फाउल ज़्यादा कर दिए थे, लेकिन फिर भी यहाँ पर ये प्लेयर काफ़ी अच्छे पॉइंट आपको यहाँ पर दे सकता है। अगर स्मॉल लीग के लिए अगर रिकमेंडेशन अगर आप मुझे कहोगे तो यहाँ पर वैलेंसेस को लेकर जाना, अल्वार्डो को लेकर जाना, हर्बर्ट जॉन्स और जेरी विलियमसन इन दोनों पर डिपेंडेंट रहेगा। इन दोनों का टाइम वो उनकी यहाँ पर जो अपडेट है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर वो आप पर फिर से आज का मैच नहीं खेलेंगे तो यहाँ पर मुर्फी आपके लिए मुझे लगता है काफ़ी अच्छे पिक रहेंगे। और क्रेडिट ओवर के साथ जाना चाहते हो तो मार्शल के साथ यहाँ पर डेफिनेटली आप चले जाना। तो ये हुई इस टीम की स्टार्टिंग lineup. अभी बेंच स्ट्रेंथ की अगर बात करूँ तो लास्ट जो मैच है तो लास्ट मैचेस में यहाँ पर अच्छा खासा टाइम मिला यहाँ पर ग्रामा को। उसका रीज़न है कि यहाँ पर डैनियल्स अनअवेलेबल थे लास्ट मैचेस में और अनअवेलेबल है यहाँ पर इनग्राम, तो उसके चलते यहाँ पर एक ठीक ठाक टाइम यहाँ पर खेल कर गए थे डैनियल। और इनग्राम के अनअवेलेबल होने की वजह से यहाँ पर थोड़ा सा जो इंपॉर्टेंट रोल रहता है वो रहता है डैनियल और ग्रामा का। फिलहाल यहाँ पर डैनियल भी अनअवेलेबल है तो ग्रामा को लास्ट मैच में अच्छा टाइम मिला था। इससे पहले मैचेस में ग्रामा ने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया, लेकिन लास्ट मैचेस में एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया है। टेम्पल की तरफ से परफॉर्मेंस आया था। Larry Nance junior last match में कुछ खास परफॉर्मेंस दे नहीं पाए, लेकिन इससे पहले जो यहाँ पर विनिंग मैच रहा था वहाँ पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया था। तो लांस जूनियर भी आपके लिए थोड़े से डिफरेंशियल पिक रहेंगे। लास्ट मैचेस में इनका सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा था और जैसे यहाँ पर आज का मैचेस में यहाँ पर फ्लॉप परफॉर्मेंस आया तो इनका सिलेक्शन परसेंटेज थोड़ा सा यहाँ पर कम हुआ है। तो डेफिनेटली आप इनको अपनी टीम में पिक कर लेना, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंशियल पिक आपको मिल जाएंगे जो कि बैन से खेलेंगे, रिबाउंड प्लस पॉइंट दोनों सेक्शन से परफॉर्मेंस देंगे। और स्पेशली जब यहाँ पर अगर बैलेंस स्टार्टिंग में फाउल ट्रबल काफ़ी ज़्यादा कर दे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर लांस जूनियर एक अच्छा खासा टाइम खेलते हुए देखने को मिलेंगे। और बैलेंसेस के लिए डेफिनेटली आज का मैच इतना आसान होने वाला नहीं है, क्योंकि अपोनेंट टीम में जुबैक है। जुबैक ने कई हेड टू हेड मैचेस में वैलेंसियस के साथ यहाँ पर फाउल ट्रबल किया है, उसके चलते वैलेंसियस ने थोड़ा सा कम टाइम खेला है। तो थोड़ा सा उस सिनेरियोज के लिए अगर आप यहाँ पर जेल खेल रहे हो तो लॉरी लांस जूनियर को अपनी जेल टीम में प्रेफरेंस आप दे सकते हो। सेकंड साइड अगर हम यहाँ पर बात करेंगे लॉस एंजल्स की तरफ से, तो इस टीम की तरफ से जो स्टार्टिंग lineup है रिगी जैक्सन स्टार्ट करेंगे पॉइंट गार्ड पोजीशन से, शूटिंग गार्ड पोजीशन से स्टार्ट करते हुए देखेंगे Paul George. Small forward position से आपको स्टार्ट करते देखेंगे पोवेल, पावर फॉरवर्ड पोजीशन से मॉरिस आज के मैचेस में यहाँ पर वापस आ चुके, पर्सनल इश्यूज़ की वजह से रिसेंटली कुछ मैचेस खेले नहीं थे और आज के मैचेस में स्क्वाड के साथ यहाँ पर जुड़े तो आपको स्टार्ट भी करते हुए देखने को मिलेंगे। और जुबैक स्टार्ट करेंगे सेंटर से। और इस टीम की तरफ से जो इंजरी अपडेट्स निकल कर आ रहे कोविंगटन इलनेस की वजह से आज के मैच के लिए अवेलेबल है, तो यहाँ पर मॉरिस का जो रोल रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और बैन से यहाँ पर निकोलास बोटुम का एक अच्छा खासा टाइम मिलने की यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ रहेंगी। और ब्राउन पर ध्यान रखना, जेल में हो सकता है ब्राउन को भी आज के मैचेस में टाइम मिल सकता है क्योंकि यहाँ पर कोविंगटन अनअवेलेबल है। फिलहाल जो स्टार्टिंग lineup है वो मुझे लगता है मॉरिस एक ठीक ठाक टाइम खेलकर चले जाएंगे क्योंकि कोविंगटन अनअवेलेबल है। जुबैक कंटिन्यूसली अपनी टीम के लिए बेस्ट परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं और जब से यहाँ पर मॉरिस अनअवेलेबल थे उस मैचेस में जुबैक का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। फिलहाल मॉरिस यहाँ पर वापस आ चुके हैं तो जीएल में कुछ टीमें आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो जहाँ पर आप अपनी टीम में जुबैक को ड्रॉप कर कर चले जाना, क्योंकि अपोनेंट टीम का जो जो सेंटर का प्लेयर है वो है वैलेंसियस और जुबैक, दोनों सेम लेवल के प्लेयर है। दोनों में से कोई एक अगर यहाँ पर फाउल ट्रबल कर दिया जाए तो डेफिनेटली वो कम टाइम आपको खेलते हुए देखने को मिलेंगे।
लास्ट मैचेस में इन्फॉर्म यहाँ पर आ गए पोवेल और रिकी जैक्सन। काफ़ी ज़्यादा जो वीडियो काफ़ी ज़्यादा डिस्कस कर चुके थे दोनों के बारे में, स्पेशली पोवेल के बारे में, क्योंकि यहाँ पर पोवेल का प्री सीजन भी काफ़ी अच्छा रहा था, लास्ट सीजन भी काफ़ी अच्छा रहा था, लेकिन परफॉर्मेंस अभी भी इनके तरफ से आ नहीं रहा था। और यहाँ पर इस टीम की तरफ से दिक्कतें ये, इस टीम तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ऑन पेपर, लेकिन जिस मैच में यहाँ पर पोवेल और रिकी जैक्सन नहीं चलते उस मैचेस में यहाँ पर पाउल जॉर्ज परफॉर्मेंस देते और लास्ट मैचेस में यहाँ पर ये दोनों चल गए तो पाउल जॉर्ज की तरफ से काफ़ी बुरा परफॉर्मेंस लास्ट मैचेस में आया। तो रेगुलरली जो सभी प्लेयर है वो एक ही मैचेस में परफॉर्मेंस नहीं दे रहे कि कोई प्लेयर यहाँ पर पर्टिकुलर मैचेस में चल रहे तो उस मैचेस में यहाँ पर जो इनके स्टार प्लेयर है वो फ्लॉप होकर चले जा रहे। यही सिनेरियो लास्ट मैचेस में रहा था। रिकी जैक्सन की तरफ से अच्छा आया था, अच्छा आया था पोवेल की तरफ से, उसके चलते यहाँ पर एक ठीक ठाक क्लोज मार्जिन वाला मैच एट द एंड यहाँ पर इन्होंने बनाया था। जुबैक के परफॉर्मेंस की अगर बात करूँ तो कंटिन्यूसली मॉरिस का आउट होने की वजह से दोनों मैचेस में परफॉर्मेंस दिया है। फिलहाल पोवेल की बात करूँ तो इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है और वैसे भी क्रेडिट और में आपके पास अवेलेबल है। रेगी जैक्सन की तरफ से भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आप इसे कह सकते हो। और जो जुबैक रहेंगे वो तो यहाँ पर डिफॉल्ट पिक रहेंगे। अगर आप तीनों को पिक करना चाहते हो अपनी टीम में तो पिक कर लेना, लेकिन पावर जॉर्ज अभी भी यहाँ पर फिलहाल जब से यहाँ पर इंजरी से वापस आ गए तब से यहाँ पर इनके परफॉर्मेंस यहाँ पर आना बाकी है और मुझे लगता है आज के मैचेस में एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आ सकता है और मोस्टली यहाँ पर एक विनिंग टीम यहाँ पर ये रहने वाली है। तो यहाँ पर मुझे लगता है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आएगा। अभी यहाँ पर मना ने जो लास्ट मैचेस में स्टार्ट किया था वो खेलेंगे एज ए बेंच प्लेयर, क्योंकि यहाँ पर उनकी जगह पर मॉरिस वापस आ चुके हैं जो कि यहाँ पर इनके रेगुलर स्टार्टर है। इस टीम की तरफ से जो बेंच स्ट्रेंथ है, बेंच स्ट्रेंथ के बारे में अगर बात करूँ तो निकोलस बटुम को प्रेफरेंस देना जीएल में, क्योंकि कोविंगटन अनअवेलेबल है। मना जो कि यहाँ पर लास्ट मैच के लिए थे एज ए स्टार्टर, आज के मैच में जो रोल रहेगा वो रहेगा बेंच से, ज़्यादा कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे। लुकेनर एक डिफरेंशियल पिक रहेंगे, थ्री पॉइंटर शूटर है और जोनाथन वाल के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं, रेगुलरली अपनी टीम के लिए परफॉर्मेंस देकर आ रहे और एक एग्रेसिव प्लेयर है। अगर बेंच से भी खेलते तो बॉल हैंडलिंग का काम संभालते, जहाँ पर आपको असिस्ट से भी पॉइंट देते हुए देखेंगे। 17.4 rebound six assist last matches का इनका परफॉर्मेंस है और रेगुलरली ये परफॉर्मेंस अपनी टीम के लिए देकर आ रहे हैं। बट उनको लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा टाइम मिला था, आज के मैचेस में भी सेम यहाँ पर उम्मीद है कि यहाँ पर काफ़ी अच्छा टाइम मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर कोविंगटन अनअवेलेबल है। लुकेनर के लिए भी एक थ्री पॉइंटर शूटर है, ये इनको भी यहाँ पर आप जीएल में ट्राई करना। बाकी स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी रिकमेंडेड करूँगा नहीं। स्मॉल लीग के लिए जो पिक रहेंगी वो रहेंगी वाल और निकोलस बटुम। अगर आपके पास पावर फॉरवर्ड सेक्शन से क्रेडिट सेवर के साथ जाना चाहते हो तो बटुम भी आपके लिए काफ़ी अच्छी पिक रहेंगी अगर आप क्रेडिट सेव करना चाहते हो ग्रीन लीग या फिर स्मॉल लीग में, जो यहाँ पर रिस्क लेना पसंद करता है खेलने के लिए। बाकी अगर यहाँ से बात करूँगा डेमो DREAM11 TEAM, तो मोस्टली यहाँ पर वाल मेरे यहाँ पर डिफ़ॉल्ट पिक रहने वाले। रिकी जैक्सन या फिर वाल दोनों में से किसी एक को यहाँ पर आप पिक कर सकते हो। रिकी जैक्सन का लास्ट मैच अच्छा रहा था, लेकिन उससे पहले जितने भी मैचेस है उतने मैचेस में यहाँ पर वाल ने इनसे कहीं ज़्यादा पॉइंट यहाँ पर दिए। पॉल जॉर्ज और सीजे मैकलम मेरे डिफॉल्ट पिक रहने वाले। अगर विलियमसन नहीं खेलते तो वैलेंसियास और जुबैक मेरे टीम में रहने वाले। जुबैक को इसलिए यहाँ पर पिक किया है क्योंकि यहाँ पर बैकअप जो सेंटर फॉरवर्ड है कोविंगटन वो फिलहाल अनअवेलेबल है। मॉरिस स्टार्टिंग लाइन पे रहेंगे और फिर से यहाँ पर एक क्रूशल पिक रहेंगे। कंटिन्यूसली अपनी टीम के लिए रेगुलरली परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया है। Powell as a credit saver है, तो फिर से यहाँ पर मैं इनको ट्राई कर रहा हूँ। लास्ट मैच काफ़ी अच्छा रहा था, अगर आज मैं, मैं आज के मैच में कुछ भी ना कर दे तो भी यहाँ पर मुझे नहीं लगता कुछ यहाँ पर ज़्यादा इफेक्ट यहाँ पर ये करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर मोस्टली सबके पास ये पिक आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पर क्रेडिट इशू डेफिनेटली होने वाला है तो वहाँ पर एज ए क्रेडिट से और काफ़ी ज़्यादा लोग इनको यूज़ करने वाले। अभी मुर्फी यहाँ से काफ़ी अच्छे पिक अवेलेबल है, अगर यहाँ पर जॉन्स नहीं खेलते तो अगर आपके पास क्रेडिट अवेलेबल है जैसे VISION11 एप्लीकेशन पर, वहाँ पर अपनी टीम में मुर्फी को पिक करवा लेना। यहाँ पर फिलहाल दो ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, अरवाडो और उसी के साथ साथ यहाँ पर लॉ मार्शल, ये दोनों पिक काफ़ी अच्छे पिक रहेंगे और थोड़े से डिफरेंशियल और रिस्की पिक रहेंगे। लॉरी लॉन जूनियर फिलहाल अरवाडो को मैं अपनी टीम में पिक करवा रहा हूँ, आप चाहो तो यहाँ पर अपनी टीम में मार्शल को भी पिक करवा सकते हो। लास्ट मैच मार्शल का काफ़ी अच्छा रहा था, लेकिन अल्वाडो के पास जो थोड़ा सा एडवांटेज है मुझे लगता है यहाँ पर असिस्ट से यहाँ पर भी पॉइंट देकर चले जाते हैं। तो फिलहाल ये दोनों यहाँ पर पिक है, अल्वाडो या फिर ग्रामा, इन दोनों में से किसी एक को पिक कर लेना। एट्थ प्लेयर में थोड़ा सा कन्फ्यूजन हूँ, क्योंकि यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर अल्वाडो, ग्रामा और उसी के साथ साथ मार्शल, ये तीनों यहाँ पर सेम लेवल के प्लेयर है, तो ज़्यादा यहाँ पर आ, कुछ यहाँ पर प्रेडिक्शन यहाँ पर काम आते नहीं है। थोड़ा सा लक फैक्टर भी यहाँ पर काम आता है, क्योंकि तीनों सेम लेवल के प्लेयर है, तीनों में से कोई भी परफॉर्मेंस यहाँ पर देखकर चला जा सकता है। फिलहाल यहाँ पर मेरे एक डेमो DREAM11 TEAM है, ये जो टीम है यहाँ पर मैंने लॉस के थोड़े से यहाँ पर फेवरेबल में बनाई, क्योंकि मुझे लगता है वो टीम आज का मैच विन करेंगी। और मोस्टली जो चारों स्टार्टर है वो यहाँ पर मैंने पिक किया है। रिगी जैक्सन एक थोड़े से रिस्की पिक है, जिनको यहाँ पर ड्रॉप करना थोड़ा सा रिस्की मुझे फिलहाल लग रहा है, लेकिन कोई और यहाँ पर ऑप्शंस नहीं है। अगर उनको पिक करना है तो फिर यहाँ पर पोवेल को आपको यहाँ पर सीधा सीधा ड्रॉप कर कर चले जाना पड़ेगा। तो वो सिनारियो यहाँ पर फाइनल टीम के बाद यहाँ पर आपको क्लियरली पता चल जाएंगे। अगर विलियमसन और हर्बर्ट जॉन्स यहाँ पर दोनों का इंजरी अपडेट्स आते हैं तो काफ़ी कुछ यहाँ पर क्लियर हो जाएगा किसे पिक करना है और किसे यहाँ पर ड्रॉप करना है पोजीशंस के अकॉर्डिंग। फिलहाल यहाँ पर एक मेरी डेमो DREAM11 TEAM में कैप्टन और वाइस कैप्टनसी की चॉइस की बात करूँ तो पॉल जॉर्ज को फिर से यहाँ पर बना रहा हूँ यहाँ पर कैप्टन, वाइस कैप्टनसी के लिए यहाँ पर सीजे मैकलम। अगर आप थोड़ा सा डिफरेंशियल जाना चाहते हो या फिर सेफ जाना चाहते हो तो कैप्टन एसपी और पीपी रोटेट कर सकते हो, और बैलेंसेस थोड़े से आपके लिए एसपी और पीपी चॉइस यहाँ पर रहेंगे। जुबैक को आज के मैच के लिए प्रेफरेंस यहाँ पर मैं दूंगा नहीं एसपी और पीपी के लिए। लास्ट जो वीडियो बना था तो यहाँ पर मैंने बताया था कि यहाँ पर जुबैक को ट्राई कर सकते हो, लेकिन मॉरिस के वापस आने की वजह से मुझे नहीं लगता जुबैक आज के मैचेस में इतने ज़्यादा पॉइंट देंगे जितने यहाँ पर रिसेंटली दोनों मैचेस में पॉइंट इन्होंने दिए। फिलहाल होप गाइस ये मेरे यहाँ पर डेमो DREAM11 TEAM में टीम सेव कर कर रखना, जो भी अपडेट रहेंगी वो रहेंगे Telegram चैनल पर। होप गाइस वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ हमारे Telegram चैनल पर।